Hello guys, welcome back to my channel Riddhi Official Zone. और आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए unit wise important topics लेके आई हूँ, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हद तक बेनिफिशियल है। तो ये जो टॉपिक्स मैं आपको आज discuss करूँगी दोस्तों, ये इसलिए भी बेनिफिशियल है क्योंकि ये आपके एग्ज़ाम में अगर आपने इतना ही यूनिट अच्छे से पढ़ लिया तो आपको इससे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और यही टॉपिक क्लियर कर लेंगे तो आप बहुत अच्छे स्कोर कर सकते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात मैं आपको एक चीज़ और बता देती हूँ दोस्तों कि अगर आप लोगों ने अभी तक Gender school and society और Knowledge language and curriculum बाकी के another सब्जेक्ट्स की वीडियो नहीं देखी है unit wise, तो मैंने अपने चैनल पे अपलोड की है, आप लोग प्लेलिस्ट में भी जाके देख सकते हैं और आप तैयारी कर सकते हैं। इन्हीं वीडियो को देखने के अकॉर्डिंग मैं आपको श्योरिटी दे सकती हूँ कि आपके 80 प्लस मार्क्स ईजीली से आ सकते हैं। मैंने सब में हिंदी और इंग्लिश मीडियम डाल रखा है। और दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि अगर कोई ऐसी वीडियो जो आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर दीजिएगा, मैं जल्द से जल्द वो वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी जिससे कि आपकी काफ़ी हेल्प हो सके। telegram पे आप मुझे ज्वाइन कर लीजिएगा रोज़ B.Ed CLASSES से, जिससे कि उसका लिंक मैंने अपने चैनल पे अबाउट में जाके दिया हुआ है। आप डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करेंगे, आप लोग फॉलो कर लीजिएगा। मैं सारी pdf जो आपको चाहिए आप मुझे कमेंट कर दीजिए, pdf सब आपको वहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे तो आता है हमारा inclusive school, यानी कि समावेशी शिक्षा। इसके ऊपर आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन आपको पेपर में ज़रूर देखने को मिलेगा, तो आप लोग इसे कह सकते हैं कि ये आपके लिए पेपर में क्या है, इंपॉर्टेंट है, राइट। तो आप लोग इसे इंपॉर्टेंट के लिए बहुत अच्छे से कर लीजिएगा कि आप inclusive education करेंगे तो आप उसका मीनिंग, डेफिनेशन, कॉन्सेप्ट, नीड और इम्पोर्टेंस जरूर कीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी आप लोगों को डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि write the meaning of inclusive education and write it's about need and importance of inclusive education, यानी कि एक 16 नंबर का क्वेश्चन आपका इजीली से बन जाता है। दूसरा है आपका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव, यानी ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य, ये भी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी हद तक आपके एग्जाम में पूछा जाता है, वो भी लॉन्ग क्वेश्चन में, तो आप लोग इसे लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से जरूर कीजिएगा, राइट। उसके बाद है डिफरेंस बिटवीन स्पेशल, इंटीग्रेटिव और इंक्लूसिव, यानी कि आपको अंतर स्पष्ट करना होगा। तो इन तीनों में से आपका कोई भी दो का डिफरेंशिएट पूछ सकता है कि या तो स्पेशल या इंक्लूसिव का, या इंटीग्रेटेड या इंक्लूसिव का, जो भी आप देखेंगे डिफरेंशिएट आप लोगों से पूछ लिया जाएगा। तो आप लोग इसकी तैयारी अच्छे से कर लीजिएगा कि आपके एग्जाम में आपको डिफरेंशिएट पूछा जाए, क्योंकि ये आपके शॉर्ट में भी आ जाएगा तो आप लिख सकते हैं। अदरवाइज आपके inclusive education के मीनिंग और डेफिनेशन के साथ भी ये क्वेश्चन अटैच किया जा सकता है लॉन्ग क्वेश्चन बनाने के according. One more important thing दोस्तों कि अगर 2020 की तरह आपका पैटर्न हुआ तो आपका, जैसे कि मैं वीडियो में पहले भी बता चुकी हूँ, आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी हो तो आप लोग ज़रूर देखिएगा कि आप लोग 2020 का एग्ज़ाम पैटर्न कैसा था।
सोलह नंबर का क्वेश्चन जो लॉन्ग क्वेश्चन आता है वो बारह नंबर का हुआ था। और आपके इंटरनल चॉइसेस क्या क्या थे, कैसे थे, वो पूरा डिटेल मैंने वीडियो में दिया हुआ है। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, तो आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका पॉलिसीज बताना है आपको, और उसके बाद गवर्नमेंट स्कीम। गवर्नमेंट स्कीम तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आप डाल लीजिए। वैसे ही जितनी भी यूनिट में मैंने आपको टॉपिक्स बता रही हूँ सबके सब इंपॉर्टेंट ही हैं। सरकारी योजना, नीतियाँ, आप लोग ये सारे के सारे क्वेश्चन आप लोगों को कर लेने हैं, राइट। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जिससे कि आप लोग आराम से बुक में मार्क करके और इस पे तैयारी कर सकते हैं। नेक्स्ट है unit two, children with diverse need. ये भी आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन आराम से आपके एग्जाम में बन जाता है कि विविध आवश्यकता वाले बालक। इस पे क्वेश्चन इसलिए बन जाता है, ये आते भी हैं, ये आपको लॉन्ग और शॉर्ट में देखने को मिलेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे आपको सेंसरी मोटर के दो एग्जाम्पल या फिजिकली चैलेंज होते हैं, या फिर जो आपको गिफ्टेड चिल्ड्रन के बारे में, टैलेंटेड मेंटली। चलिए discuss कर लेते हैं। Children with diverse need आएगा तो आप लोग क्या टॉपिक लिख सकते हैं, ये तीनों ही टॉपिक आप उसके अंदर एक्सप्लेन कर सकते हैं। अदरवाइज सिंगल भी पूछ लिया जाता है कि आपको उसके डेफिनेशन, करेक्टरिस्टिक्स, मीनिंग भी बोल सकते हैं। सेंसरी के बारे में आएगा तब आपको यानी कि संवेदी, तो आप श्रवण, दृश्य एवं शारीरिक रूप से विकलांग, इनका आप जरूर तैयार कीजिएगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको देखने को जरूर मिलेगा इनमें से एक टॉपिक पर। उसके बाद है गिफ्टेड, टैलेंटेड, मेंटली चैलेंज, यानी कि इनमें से प्रतिभाशाली और मानसिक रूप से विकलांग जो बच्चे होते हैं उनके बारे में भी पूछा जाता है। सिंगल सिंगल अगर Children with diverse need आया, यानी विविध आवश्यकता वाले बालक के ऊपर क्वेश्चन आया, तब तो आप ये सारी चीजें यानी सेंसरी के ऊपर जो जितने भी हो गए और ये गिफ्टेड, टैलेंटेड, सॉरी टैलेंटेड और मेंटली चिल्ड्रन के बारे में आप डिस्क्राइब करेंगे तो आप ये इजीली से डेवलप मतलब एक्सप्लेन कर सकते हैं। नेक्स्ट है डेवलपमेंट डिसेबिलिटीज। उसके बाद आप लोगों को करना है role of teacher for meeting the diverse need of learner, यानी कि शिक्षार्थियों की विविध जरूरतों को पूरा करने के लिए शिक्षक की भूमिका। शिक्षक की भूमिका के ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं और लॉन्ग क्वेश्चन में एक क्वेश्चन आप लोगों को जरूर दिखेगा कि शिक्षक की भूमिका पे समावेशी शिक्षा के ऊपर के आधार पे कुछ लिखिए, एक्सप्लेन, ऐसा एक क्वेश्चन जरूर आता है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो आप लोगों के लिए जो नेक्स्ट प्लेलिस्ट लेके आऊंगी वो लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चन के लिए लेके आऊंगी दोस्तों। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए और जो नई वीडियो अभी आपके चैनल पे अपलोड हो वो तुरंत आप लोगों पे नोटिफाई हो जाए, राइट। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आऊंगी unit wise की कौन कौन सा क्वेश्चन किस तरीके का आता है और आपको क्या क्या करना है। नेक्स्ट है आप लोगों का डिफरेंस करना है कोऑपरेटिव लर्निंग और कोऑपरेटिव टीचिंग में। तो ये आपकी UNIT -2 के कुछ इंपॉर्टेंट है, इनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि Children with diverse need का मोस्ट इंपॉर्टेंट और रोल ऑफ टीचर में आपको एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट UNIT -3 देख लेते हैं। UNIT -3 में आप लोगों का आता है INCLUSIVE INSTRUCTIONAL STRATEGIES। याद रखना दोस्तों, आप लोगों को मैंने यहाँ पे हेडिंग इसलिए दी है कि आपके एक क्वेश्चन में डायरेक्ट इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटेजी दे दी गई होती है, यानी कि समावेशी अनुदेशात्मक रणनीतियां दे देती है, तो बच्चे कंफ्यूज आ जाते हैं कि हमें इसमें क्या लिखना है। तो उसमें आप लोगों को क्या करना है, ये तीनों ही टॉपिक रिमेडियल।
और टीम टीचिंग और को टीचिंग एक्सेट्रा और भी टॉपिक्स है, वो सब आपको ये सारे के सारे टॉपिक करने हैं। ये सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये आपके शॉर्ट और वेरी शॉर्ट में आपको देखने को मिलेंगे। ई लर्निंग करना है और वेब बेस्ड लर्निंग यानी कि वेब आधारित लर्निंग के ऊपर क्वेश्चन जरूर आएगा। UNIT 3 का आपका पहला ही पार्ट है जो आपको लॉन्ग में देखने को मिल जाएगा। अदरवाइज ये सारे टॉपिक आप लोगों के एग्जाम में आए, शॉर्ट वेरी शॉर्ट सब में देखने को मिलेगा। आप ये मत सोचिएगा कि कौन सा शॉर्ट कौन सा लॉन्ग के लिए, अगर आप लॉन्ग के लिए भी तैयारी कर लेंगे तो शॉर्ट और वेरी शॉर्ट तो आप लोग इजीली से कर ही लेंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप UNIT 3 का। नेक्स्ट है आपका UNIT 4 INCLUSIVE SCHOOL, यानी कि समावेशी स्कूल के ऊपर इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज बतानी, यानी बुनियादी सुविधाएं क्या थी, role of inclusive school in modern time, आधुनिक समय में समावेशी विद्यालय की भूमिका बतानी है आपको, राइट। तो आप लोग क्या कीजिएगा, INCLUSIVE SCHOOL के ऊपर जब नॉर्मल क्वेश्चन पूछा जाएगा या उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी बतानी है, उसको एक रेडी कर लीजिएगा और उसके रोल जरूर करिएगा दोस्तों, क्योंकि ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है लॉन्ग क्वेश्चन में कि मॉडर्न टाइम में INCLUSIVE SCHOOL की क्या भूमिका थी या क्या रोल था। UNIT 4 का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यही है। UNIT 5 का आपको बता दूं तो आएगा TEACHER ROLE IN INCLUSIVE SCHOOL। टीचर रोल का जैसे कि मैंने आपको बोला एक क्वेश्चन जरूर आएगा, तब आप ये तीनों चीजें बता सकते हैं। अदरवाइज शॉर्ट और वेरी शॉर्ट में, खासकर शॉर्ट में सिंगल भी पूछ लिया जाता है। Qualities of inclusive teacher, guidance and counselling और टी ट्रेनिंग प्रोग्राम। समावेशी अध्यापक की विशेषता आप लोगों से पूछी जाती है। उसके बाद निर्देशन एवं परामर्श आप लोग जरूर कीजिएगा कि आपको डायरेक्ट शॉर्ट में लिख देगा गाइडेंस एंड काउंसलिंग और उसके बाद आपको इसके बारे में एक्सप्लेन करना होगा। और फिर आएगा आपका ट्रेनिंग प्रोग्राम, यानी कि समावेशी शिक्षा के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम। तो ये कुछ UNIT 1 से लेके 5 तक के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जो आपके एग्जाम में जरूर आते हैं, लॉन्ग से लेके शॉर्ट तक के सारे। तो आप लोग इसको वन बाय वन करके अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि B.Ed 2ND YEAR के एग्जाम जरूर होंगे, इतना तो श्योर ही है। तो आप लोग अपने एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से कर लीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। और अगर कोई ऐसी वीडियो जो अभी तक आप लोगों को चैनल पे नहीं दिख रही है और आपके लिए हेल्पफुल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं, आपके लिए वो वीडियो जरूर लेकर आऊंगी जिससे कि आपके एग्जाम में काफी हद तक बेनिफिशियल हो। और मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा जिससे कि काफी स्टूडेंट्स की हेल्प हो सके। आज की वीडियो बस इतनी ही दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं। Thank you for watching.